आधिकारिक आंकड़ों से पता चला है कि चीन की अर्थव्यवस्था में वृद्धि की वार्षिक गति वसंत ऋतु में घटकर तीन प्रतिशत से कुछ ही ज़्यादा रह गई है, जो शी जिनपिंग सरकार के लक्ष्य से काफ़ी कम है। अब लड़खड़ाती अर्थव्यवस्था ने वरिष्ठ चीनी अधिकारियों को विदेशों में जियोपॉलिटिकल प्रतिद्वंद्वियों के साथ डिप्लोमेटिक बातचीत में शामिल होने और घरेलू स्तर पर आर्थिक नीति पर अधिक खुलापन दिखाने के लिए मजबूर किया है। एक मशहूर कहावत है कि चीन में उसी वक्त तक विद्रोह नहीं हुआ है जब तक वहां की अर्थव्यवस्था ठीक है, जिस दिन वहां की ECONOMY बिगड़ी वहां के कम्युनिस्ट शासन का अंत हो जाएगा। और भारत और अमेरिका चीन की ECONOMY पर ही लाठी चला रहे हैं। चीन की अर्थव्यवस्था में आने वाली गिरावट की वजह से अमेरिका साथ उसकी बातचीत में आने वाले बदलाव को साफ साफ महसूस किया जा रहा है। चीन के तेवर बदल गए हैं और आवाज में नरमी आनी शुरू हो गई है। हालांकि कई सालों से चली आ रही राजनीतिक प्रतिद्वंदिता की वजह से अमेरिका और चीन कारोबार के मोर्चे पर आपस में बुरी तरह से उलझे हुए हैं और चीन के लिए अमेरिका से पंगा लेना आसान नहीं है, ये अब चीन को समझ में आ गया है। यही दोनों देश मिलकर वैश्विक उत्पादन का 40 प्रतिशत निर्माण करते हैं। कई सालों के बाद चीन का भारत से व्यापार घट गया है, जबकि यूरोप के साथ भी उसके कारोबार में कमी आई है। स्थिति ये है कि चीन में बने सामानों की बिक्री नहीं हो रही है, जिससे चीन में महंगाई दर में भारी गिरावट आई है और सामान के दाम इतने सस्ते हो गए हैं कि कंपनियों के लिए उत्पादन खर्च तक निकालना संभव नहीं हो पा रहा है। लिहाजा जो चीनी सरकार घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार जगत के नेताओं पर आक्रामक रही है, उसके तेवर अब ढीले पड़ चुके हैं और चीनी अधिकारियों के मुंह से नर्म शब्दों का प्रवाह निकलते देखा जा रहा है। चीन ने अब अमेरिका के साथ साथ वैश्विक निवेशकों को भी बैठक के लिए बुलाया है, जिसकी अध्यक्षता चीन के प्रधानमंत्री करने वाले हैं। इस बैठक में वैश्विक निवेशकों से चीन में निवेश में आ रही बाधाओं को समझा जाएगा और उनका समाधान करने की कोशिश की जाएगी। चीन के इतिहास में पहली बार ऐसी बैठक हो रही है जब निवेशकों से चीन में निवेश को लेकर उनकी समस्याओं को जाना जाएगा। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि अमेरिका के साथ तनाव की वजह से ज़्यादातर निवेशक चीन में निवेश करना जोखिम मानने लगे हैं और अमेरिका के साथ साथ यूरोपीय निवेश चीन से अपना निवेश निकालने में लग गए हैं। चीन की अर्थव्यवस्था जो मैन्युफैक्चरिंग पर निर्भर है, वहां से अगर निवेश निकलता है तो कम्युनिस्ट सरकार परेशानियों में आ जाएगी। चीन ने इस महीने सेमीकंडक्टर्स बनाने के लिए आवश्यक दुर्लभ धातुओं के निर्यात पर पाबंदी लगा दी है। इस कदम को चीन के प्रतिशोध के तौर पर देखा जा रहा है।
चीन की अर्थव्यवस्था, जो पूरी तरह से निर्यात पर निर्भर है, उसमें तेज गिरावट होनी शुरू हो गई है। खासकर अमेरिकी कंपनियों ने शिकायत की है कि राष्ट्रीय सुरक्षा पर चीनी सरकार के फोकस के बीच चीन में कारोबार करना और मुश्किल हो गया है। अधिकारियों ने फर्मों पर छापे मारे हैं और कर्मचारियों को हिरासत में लिया है। चीन की कंपनियों के अमेरिकी कंपनियों से होने वाले कारोबार पर सख्त जांच की जाती है। आर्थिक तौर पर चीन का बहुत कुछ दांव पर लगा हुआ है। चीन की करोड़ों नौकरियां वैश्विक व्यापार पर निर्भर हैं। चीन दुनिया के देशों से जितना सामान खरीदता है, उससे तीन गुना ज़्यादा सामान बेचता है। लिहाजा अगर चीन के निर्यात को ब्लॉक किया जाता है तो उसकी अर्थव्यवस्था ही ढह सकती है, जिसे अब दुनिया ने महसूस कर लिया है। लिहाजा चीन के लिए आने वाले वक्त में मुसीबत बढ़ने वाली है। यूक्रेन युद्ध पर रूस के प्रति चीन के झुकाव ने यूरोप के साथ उसके संबंधों को गंभीर नुकसान पहुंचाया है। यूरोपीय संघ को चीन का निर्यात जून में एक साल पहले की तुलना में चौदह दशमलव दो प्रतिशत कम हो गया। भारत के साथ चीन का व्यापार पहले ही कम हो गया है और इंडो पैसिफिक में अमेरिका और भारत ने जो व्यापारिक समझौते किए हैं, उसकी वजह से भारत की चीनी सामानों पर निर्भरता और कम होने वाली है और माना जा रहा है कि भारत के अब चीन के साथ कारोबार तेजी से कम होंगे। चीन ने पिछले कुछ महीनों में फ्रांस और जर्मनी जैसे देशों के साथ शीर्ष स्तर की यात्राओं के और भी अधिक व्यापक आदान प्रदान के साथ बिगड़े संबंधों को सुधारने की कोशिश की है। हालांकि उसके बाद भी जर्मनी ने घोषणा की है कि वो चीन के साथ अपने व्यापार को कम करेगा। जर्मनी ने गुरुवार को एक नई राष्ट्रीय रणनीति जारी की है, जिसमें चीन पर आर्थिक निर्भरता को कम करने का आह्वान किया गया है। माना जा रहा है कि आने वाले सालों में आर्थिक तौर पर चोट करके चीन की आक्रामकता पर हथौड़ा चलाया जाएगा और इसके लिए तेजी से काम चल रहे हैं।